हेलो बच्चों, तो ये जो nsec का हम लोगों का जो असाइनमेंट है mole concept का, जरा उसके क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे सामने दिखाई दे रहा है उसमें लिखा गया है कि the 3.64 gram of the silver salt of an organic dibasic acid yields on strong heating 2.16 gram of silver. If the weight percentage of carbon in it 8 times the weight percentage of hydrogen and one half the weight percentage of oxygen, determine the formula of the acid. तो इसमें बोला क्या एक डाइबेसिक एसिड और उस डाइबेसिक एसिड का मतलब ये हुआ उसमें दो एसिडिक हाइड्रोजन और उसका सिल्वर सॉल्ट, सिल्वर सॉल्ट का मतलब ये हुआ बेसिकली जैसे मान लो कि जो है मतलब ऐसा सॉल्ट जिसमें सिल्वर के एटम्स भी प्रेजेंट हो। तो फॉर एग्जांपल जैसे मान लो कि अगर हमारे पास डाइबेसिक एसिड, तो इसमें इतना तो पता चल रहा हमको कि दो हाइड्रोजन आपके जो है वो एसिडिक हाइड्रोजन के फॉर्म में, ठीक। तो अगर मान लो कि आप इसको ऐसे सीखे कि अगर मोनोबेसिक एसिड होता और उसके साथ सिल्वर जुड़ा होता तो सिल्वर के एक ही एटम की जरूरत पड़ती, और अगर डाईबेसिक एसिड है उसमें अगर मान लो सिल्वर के एटम्स है, इसका मतलब वहां पे दो एजी के एटम्स पहले से प्रेजेंट होंगे। जैसे कहने का मतलब क्या है मैं आपको समझा रहा हूँ। मान लो जो भी हमारे पास, जैसे आपने एग्जाम्पल के तौर पे ले लिया, अगर मान लो मोनोबेसिक एसिड होता है, जैसे मान लो आपने एसिटिक एसिड लिया, तो अगर एसिटिक एसिड का सिल्वर सॉल्ट अगर लिखते ना तो वो आप लिखते इस तरीके से C S three C O minus और बाकी जो है मतलब यहाँ पे सिल्वर का एक एटम प्रेजेंट होगा, ठीक। तो ये आपका मोनोबेसिक एसिड का सिल्वर सॉल्ट हो गया। और ऐसी अगर मान लो डाईबेसिक एसिड और उसका सिल्वर सॉल्ट, इसका मतलब ये हुआ है कि इसमें दो एसिडिक हाइड्रोजन होंगे। जैसे आप याद करो ऑक्जेलिक एसिड नाम सुनते हो आप, सी ओ एच सी ओ एच, तो ये जो ऑक्जेलिक एसिड है ये आपका डाईबेसिक एसिड है, और इसका सिल्वर सॉल्ट अगर लिखेंगे आप तो उसको इस तरीके से लिखेंगे C O minus C O minus और यहाँ पे एजी होल ट्वाइस, क्योंकि दो एजी प्लस आयन होगा तभी उसको क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा। अब इस क्वेश्चन को सीखो आप क्या बोला हुआ है। क्वेश्चन में बोला हुआ है कि एक डाईबेसिक एसिड है 3.64 gram of silver salt of an organic dibasic acid, ठीक। तो यानी इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप उस सिल्वर सॉल्ट की बात करें तो उसका टोटल जो हमारे पास मास है वो 3.64 ग्राम के बराबर है, ठीक। तो उस डाईबेसिक एसिड को सपोज एग्जांपल के तौर पे हमने ले लिया ए, इस तरीके से हमने रिप्रेजेंट कर दिया। तो उसका एक मॉलिक्यूल होगा तो सिल्वर के कितने एटम्स होंगे, दो, तो इस तरीके से आपने लिख लिया। अब एक बात सोचो आप, इसका लिया हुआ है कितना ग्राम, तो हमने ले रखा है 3.64 ग्राम के बराबर। अब इसको हीट कर रहे हैं, लिखा हुआ है ना, तो हीट करने पे हमारे पास 2.16 ग्राम क्या मिल रहा है, सिल्वर का मिल रहा है। यानी यहाँ पे सिल्वर का जो मास मिल रहा है वो 2.61 ग्राम के बराबर मिल रहा है। एक बात सोचो, यहाँ पे हम मास तो कंजर्व करा सकते हैं, यानी इसका मतलब ये हुआ है कि यहाँ पे जो सिल्वर का मास प्रेजेंट होगा और यहाँ पे जो सिल्वर का मास प्रेजेंट होगा दोनों बराबर होगा। यानी अकेले वो जो डाई बेसिक ऑर्गेनिक एसिड है उसमें H plus हटा आयन को हटा करके ही तो सिल्वर से रिप्लेस किया गया है। तो अगर H plus ion हटाए जाने के बाद कितने H plus ion हटाएंगे, दो, तो दोनों H plus हटाए जाने के बाद जो बचेगा हमारे पास एनायनिक पार्ट, उसका मास कितना होगा, तो उसका मास होगा 3.64 माइनस 2.16 ग्राम के बराबर। और अगर मान लो डाई बेसिक एसिड का मास देखें आप, तो उसमें दो हाइड्रोजन के एटम आपको जोड़ने पड़ेंगे, तो यानी वो जो डाई बेसिक एसिड है उसका जो टोटल मास होगा वो आपके पास आएगा कितना, इसके बराबर, क्योंकि दो हाइड्रोजन के एटम के मास को आपको क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। या सॉरी, यहाँ पे एक चीज और, वो ये कि अगर डायरेक्टली दो नहीं, क्योंकि हमको थोड़ा ना पता है कि उसमें हाइड्रोजन के मास की वैल्यू कितनी है, वो तो हाइड्रोजन का एटॉमिक मास है। तो फिलहाल ये हमारे पास वो जो सिल्वर साल्ट, सॉल्ट है उसके एनायनिक पार्ट का मास आ गया। ये बात समझ में आ गई होगी। उसके बाद बोला है क्या कि if the weight percentage of carbon in it is 8 times the weight percentage of hydrogen, यानी कार्बन का जो भी वेट परसेंटेज है वो हाइड्रोजन के वेट परसेंटेज का कितना है, 8 गुना, and one half the weight percentage of oxygen, यानी ऑक्सीजन का जो भी वेट है उसका आधा है। मतलब कहने का क्या, अगर मान लो कार्बन का मास उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में एक्स ग्राम, अगर कार्बन का मास उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में एक्स ग्राम, तो हाइड्रोजन का मास कितना होगा, तो वो होगा एक्स बाई एट के बराबर, ठीक। तभी ना इस हाइड्रोजन का मास इस कार्बन के मास का 8 गुना आएगा। और जो हमारे पास ऑक्सीजन है, उस ऑक्सीजन का मास कितना होगा, तो ये जो ऑक्सी कार्बन का मास परसेंटेज है उसका कितना होगा, one by two, half of, तो यानी इस कार्बन ऑक्सीजन का मास कितना आ गया, एक्स बाई टू। अब इसके बेसिस पे हमसे पूछा गया है determine the molecular formula of the acid, तो उस एसिड का हमको मॉलिक्यूलर फार्मूला कैलकुलेट करना है। इसमें दिमाग इस तरीके से लगाओ आप, जैसे मान लो <clears throat> आपने क्या किया कि यहाँ पे एक तो ऑप्शन रिजेक्ट करने का तरीका वो भी बता दे रहा हूँ मैं आपको। जैसे मान लो ये कंपाउंड है हमारे पास, तो इस कंपाउंड में अगर आप कार्बन का मास कैलकुलेट करें तो 48 पर मोल की बात कर रहा हूँ मैं, और हाइड्रोजन का मास कितना 6, तो कार्बन का मास हाइड्रोजन के मास का 8 गुना आ रहा है। ऑक्सीजन का मास अगर कैलकुलेट करें तो 64 आएगा, तो ये तो आधा नहीं आ रहा है, तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं। बी वाले ऑप्शन की बात करें तो बी वाले ऑप्शन में देखो आप कार्बन का मास कितना आएगा, 48 प्लस 6, ठीक, मतलब 6 कार्बन का मास आएगा 6, और बाकी ऑक्सीजन का मास कितना आएगा तो वो आएगा 96, तो ये बराबर आ रहा है, तो ये हो सकता है या ये होगा। इसकी बात करें तो यहाँ कार्बन का मास कितना आ रहा है 24, हाइड्रोजन का मास 6, तो ये 4 टाइम्स आ रहा है, तो ये होगा नहीं। यहाँ पे कितना आ रहा है 60 और ये आ रहा है 10, तो ये 6 टाइम, तो इसका मतलब ये ऑप्शन होगा नहीं। तो बचा ऑप्शन कौन सा आपका बी। एक ही ये तरीका बेहतरीन जिसको सॉल्व करने का। और बाकी आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारे पास जो कंपाउंड है, जो डाइबेसिक एसिड है, उसका मास इतने ग्राम के बराबर, तो अगर उसका मास इतने ग्राम के बराबर तो बाकी जो है मतलब इसमें अदर डेटा भी अवेलेबल होना चाहिए, तभी आप हाइड्रोजन का मास कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसको एक बेहतरीन तरीका इस तरीके से है।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। इसमें देखो सेकंड क्वेश्चन क्या लिखा है, maximum mass of sucrose produced by mixing 84 gram of carbon, 12 gram of hydrogen and 56 litre of O2 at 1 ATM and 273 kelvin. तो कितना मैक्सिमम मास हमको सुक्रोज का मिलेगा? तो इसको रिएक्शन पहले लिख लेते हैं हम। कार्बन जो कि हमारे पास सॉलिड फेज में है, प्लस हाइड्रोजन जो कि गैस फेज में है, और इसकी रिएक्शन हो रही है किसके साथ, ऑक्सीजन जो कि गैस फेज में है। इस रिएक्शन का प्रोडक्ट क्या बन रहा है, C twelve H twenty two O eleven ये बन रहा है। इसको बैलेंस कर लो तो 12 कार्बन के एटम, बाकी हाइड्रोजन के 11 एटम, एच टू मॉलिक्यूल है और बाकी ये इलेवन बाई टू यही ना आएगा। अब इस कार्बन का मास कितना 84 दे रखा है, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने आएंगे, तो इसका मोल आएगा 7। यहाँ पे हाइड्रोजन का मास 12 ग्राम है, तो इसके जो नंबर ऑफ मोल्स आएंगे वो कितने आएंगे, 6। और यहाँ पे ऑक्सीजन के जो नंबर ऑफ मोल्स आएंगे वो <coughs> सॉरी वो आप किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, आप PV equal to NRT का यूज करना पड़ेगा। तो 22.4 से आप 56 को डिवाइड करो, तो 56 डिवाइडेड बाई 22.4, तो ये कितना आएगा, शायद 1.5 के बराबर आएगा। तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स 1.5। अब इसमें क्या है कि इसके मोल को इसके बैलेंसिंग मोल से डिवाइड करो ताकि आपको पता चले लिमिटिंग रिएजेंट कौन है। तो 7 डिवाइडेड बाई 12, यहाँ डिवाइड किया 6 डिवाइडेड बाई 11, यहाँ डिवाइड किया 1.5 डिवाइडेड बाई 11 बाई 2, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, 3 बाई 11 आएगा। तो ये 6 बाई 11 है और ये आपका 3 बाई 11, ठीक। तो 6 बाई 11 और 3 बाई 11 में 3 बाई 11 कम है और बाकी ये 7 बाई 12 है। तो 7 बाई 12 की वैल्यू जब आप कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, लगभग पॉइंट फाइव, सॉरी, पॉइंट फाइव और 6 के बीच में आएगी, ठीक। इसको कैलकुलेट करेंगे आप तो इसकी वैल्यू कम आएगी इस पॉइंट फाइव से, देखो आप पॉइंट टू के आसपास आएगी, मतलब ये कम है यानी ये लिमिटिंग रिएजेंट है, तो रिएक्शन इसके हिसाब से होगी। इलेवन बाई टू मोल से एक मोल बन रहा है तो एक मोल से कितना बनेगा, टू बाई इलेवन, तो वन पॉइंट फाइव से कितना बनेगा, two multiplied by one point five divided by eleven, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, थ्री बाई इलेवन। तो इसका मास कैलकुलेट करना है तो इसके मोलर मास से आप मल्टीप्लाई कर दो, यानी 342 से आप मल्टीप्लाई कर दो, तो ये वैल्यू जहां तक मुझे दिख रही है कितनी, तो three multi divided by eleven multiplied by three forty two, तो यही आपका क्या आ जाएगा आंसर। इस हिसाब से आप आंसर चेक कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इसमें देखो क्या बोला हुआ है, 40 gram of carbonate of alkaline या एल्कली मेटल है हमारे पास, containing some inert impurities was made to react with excess of HCl solution, ठीक। The liberated CO2 occupied 12.315 liter at 1 atm and 300 Kelvin. The correct option is। तो देखो करना क्या है आपको इसमें, हमको नहीं पता है किसका सॉल्ट है, मतलब ये हो सकता है वो एल्कली मेटल या एल्कलाइन अर्थ मेटल का कार्बोनेट। तो अगर मान लो एल्कली मेटल का कार्बोनेट होगा तो उसको आप लिखेंगे M two C O three type से, और एल्कलाइन अर्थ मेटल का कार्बोनेट होगा तो उसको आप लिखेंगे एन सी ओ थ्री।
अब इसको हम बेसिक बेसिकली एक्स मतलब एच सी एल के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, तो यहाँ से हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगा। इस रिएक्शन को बैलेंस फिलहाल मैं नहीं कर रहा हूँ, आप इसको इस तरीके से लिखते हैं टू एच सी एल, तो यहाँ पे आपके पास टू एम सी एल मिलेगा और plus H two C O three मिलेगा, तो वो carbon dioxide plus H two O में कन्वर्ट हो जाएगा। और इसकी रिएक्शन अगर मान लो आप एच सी एल के साथ करा रहे हो तो यहाँ पे एन दो, दो मोल की जरूरत पड़ेगी, तो एन सी एल टू मिलेगा और plus H two O plus carbon dioxide हमारे पास मिलेगा। तो यहाँ पे जो कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए हो चाहिए हो जो मिल रहा है उसका वॉल्यूम 12.315 लीटर एट 1 ATM and two seven, sorry, तीन, तीन सौ केल्विन, थ्री हंड्रेड केल्विन के बराबर, मतलब उस टेम्परेचर पे। तो नंबर ऑफ मोल कितना आएगा, 12.315 डिवाइडेड बाई 24.63, क्योंकि एक मोल जो 300 केल्विन पे टेम्परेचर पे गैस वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है वो 24.63 के बराबर, तो इसकी वैल्यू वन बाई टू के बराबर। तो यानी कार्बन डाइऑक्साइड के जो नंबर ऑफ मोल्स आएंगे वो number of moles carbon dioxide के कितने आएंगे, वन अपॉइंट टू के बराबर। यानी या तो इसका और या तो इसका जो नंबर ऑफ मोल आएगा वो वन बाई टू के बराबर आएगा, ठीक, क्योंकि एक ही मोल वन बाई एक, एक मोल अगर इसका होगा तो एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करेगा, तो इसका आधा अगर आधा मोल होगा तो आधा मोल। तो यानी इसका मतलब ये है कि यहाँ पे इन दोनों के जो नंबर ऑफ मोल्स आएंगे, इन दोनों में से कोई एक हो सकता है, उसकी वैल्यू किसके बराबर आएगी, वन बाई टू के बराबर। अब एक और चीज, अब इसमें आपको ऑप्शन चेक करना पड़ेगा। कैसे ऑप्शन चेक करेंगे, जैसे मान लो पहला ऑप्शन दे रखा mass of impurity is 1 gram and metal is beryllium. तो बेरिलियम जो है हमारे पास, उस बेरिलियम का एटॉमिक मास होता है 9, तो मतलब ये हुआ कि वो एल्कलाइन अर्थ मेटल हो गया। अब एक चीज सोचो आप, <clears throat> अगर मान लो कि 40 ग्राम है हमारे पास, 1 ग्राम इंप्योरिटी, तो अगर 1 ग्राम इंप्योरिटी मतलब 39 ग्राम वो आपका बेरिलियम का कार्बोनेट है, तो 39 ग्राम अगर बेरिलियम का कार्बोनेट है तो उसका जो नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेते हैं, तो उसके मोल्स आएंगे 39 डिवाइडेड बाई 9 बेरिलियम का और plus C O three two minus का आता है 60, तो इसकी वैल्यू आएगी 39 बाई 69, तो इसकी वैल्यू वन बाई टू के बराबर नहीं आएगी, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता है। Mass of impurity is 3 gram और मेटल आपका क्या है, लिथियम, <clears throat> मतलब अगर इंप्योरिटी का मास 3 ग्राम तो बाकी एल्कलाइन मेटल जो एल्कली मेटल का कार्बोनेट है वो उसका मास कितना होगा, 37 ग्राम। तो 37 ग्राम अगर वो होगा डिवाइडेड बाय लिथियम कार्बोनेट का मोलर मास, तो लिथियम का एटॉमिक मास होता है कितना, 6, तो वो आपके पास आएगा 66, तो इसकी वैल्यू लगभग वन बाई टू के बराबर आ रही। तो अगर लगभग वन बाई टू के बराबर आएगी तो इसका मतलब हमारे पास ये ऑप्शन करेक्ट है। ठीक, आगे बात करते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The percentage by mole of NO2 in a mixture of NO2 and NO having average molar mass 34 is.
तो एवरेज मोलर मास का फॉर्मूला क्या होता है? Total mass divided by total mole, M total divided by N total, यही ना होता है। अब इसमें एम टोटल का मतलब ये हुआ NO2 और NO, इन दोनों का टोटल मास। तो मान लीजिए NO2 का मास x, सॉरी NO2 का मोल x मोल, और जो बाकी हमारे पास NO है उसका मोल आपने बोल दिया y मोल। तो टोटल मोल तो कितना हो जाएगा x प्लस वाई, और x मोल अगर NO2 है तो NO2 का मोलर मास आता है 46, ठीक। तो 46 मल्टीप्लाइड बाई x प्लस NO का मोलर मास, तो नाइट्रोजन का 14 और ऑक्सीजन का 16, 30, तो 30 इंटू वाई, इसकी वैल्यू कितनी आएगी 34। जरा क्रॉस मल्टीप्लाई करें, 46x प्लस 30y इज इक्वल टू कितना 34x प्लस 34y। आप इसको सॉल्व करो, ये आएगा 12x इक्वल टू 4y, तो y की वैल्यू किसके बराबर 3x के बराबर आएगी। तो इसमें NO2 का परसेंटेज बाई मोल चाहिए, यानी x अपॉन x प्लस वाई चाहिए। तो y की वैल्यू तो 3x के बराबर है, यानी x अपॉन 4x, तो इसकी वैल्यू वन बाई फोर, तो परसेंटेज में कैलकुलेट करेंगे कितना आएगा 25%। आगे मिनिमम मास ऑफ मिक्सचर, ये बढ़िया क्वेश्चन है और इसको आपको सीखना चाहिए। यहाँ बोला हुआ है क्या कि हमारे पास एक रिएक्शन दे रखी है फाइव ए टू और प्लस टू बी फोर, और इनकी आपस में रिएक्शन हो रही है। रिएक्शन का प्रोडक्ट क्या बन रहा है टू ए बी फोर और प्लस बन रहा है फोर ए टू बी, यही बन रहा है ना। अब ये बोला हुआ है इस मिक्सचर का कम से कम कितना मास हो जिससे कम से कम वन के जी ए बने और वन के जी ए बने। तो इसमें ए और बी का एटॉमिक मास हमारे पास अवेलेबल है। तो पहले काम करते हैं ए बी फोर का मोलर मास लिख लेते हैं। तो मोलर मास अगर ए बी फोर का आप लिखेंगे तो वो कितना आएगा, ए का एटॉमिक मास टेन और बी का 120 मल्टीप्लाइड बाई फोर यानी कितना 480, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी 490। ये ए बी फोर का मोलर मास आ गया। और ए टू बी का अगर मोलर मास आप लिखेंगे तो ए टू बी का मोलर मास कितना होगा, दो एक एटम यानी 20 प्लस 120 यानी कितना आएगा ये 140 आएगा। सही कैलकुलेशन किया है मैंने, ए बी फोर तो ए का एक एटम 10 और बी के चार एटम तो 480 यानी 490, बिल्कुल सही। अब इसका कम से कम एक के जी और इसका एक के जी बनना चाहिए। तो मान लिया इसका एक के जी बन रहा है तो दे-, देखना चाह रहे हैं कि इस ए टू बी का कितना मास बन रहा है। तो इसका एक के जी बनेगा तो इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने आएंगे 1000 डिवाइडेड बाई 490, यही ना आएगा। इसका दो मोल बनेगा, इसका चार मोल बनेगा, तो इसका एक मोल बनेगा, इसका दो मोल, तो जो भी इसके मोल्स बनेंगे उसका दोगुना ये बनेगा। तो इसके मोल्स आएंगे 2000 डिवाइडेड बाई 490 और इसका मास कितना आएगा वो 2000 डिवाइडेड बाई 490 मल्टीप्लाइड बाई इस ए टू बी का मोलर मास 140 के बराबर आएगा। जरा इसको कैलकुलेट करें, क्या ये 1 केजी के बराबर आ रहा है क्या? जरा एक बार कैलकुलेट कर लेते हैं हम लोग। तो इसको अगर कैलकुलेटर से कैलकुलेट करें हम लोग 2000 divided by 490 multiplied by 140, 571.42 आ रहा है। ठीक, यानी इसका मतलब ये इसका मास अगर कम से कम एक केजी बन रहा है तो इसका मास एक केजी नहीं बन रहा है। अब इसी तरीके से अगर इसका एक केजी देखें तो अगर इसका एक केजी देखेंगे मतलब 1000 डिवाइडेड बाई इसका मोलर मास कितना 140, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स इतने आ गए, इसका मोल उसका आधा बनेगा, यानी 1000 डिवाइडेड बाई 280 इसके मोल्स बनेंगे, तो इसके मोलर मास से जरा मल्टीप्लाई करो यानी 490, तो हमारे पास इसका मास कितना आ जाएगा 1000 डिवाइडेड बाई 280 मल्टीप्लाइड बाई 490, ये 1750 के बराबर आ रहा है। मतलब इसका मास अगर मान लो एक केजी बन रहा है तो, तो इसका मास एक केजी कम से कम बन ही रहा है, लेकिन इसका मास अगर एक केजी बन रहा है तो इसका मास कम से कम एक केजी तो नहीं बन रहा है। तो मतलब हम इसके हिसाब से बात करेंगे। तो अब चार मोल है, दो मोल और पांच मोल बनेगा, या चार मोल है तो दो मोल और पांच मोल की जरूरत पड़ेगी। तो इसके मोल्स कितने बनेंगे, अगर एक मोल इसका यूज होगा तो इसका आधा हाफ, और बाकी इसका कितना बनेगा फाइव बाई फोर। तो इस ए टू के जो नंबर ऑफ मोल्स आएंगे वो आएंगे कितने, आप इसको कैलकुलेट कर लो। इसका अगर मान लो एक केजी बन रहा है तो एक केजी का मतलब ये हुआ one thousand divided by one forty इसके नंबर ऑफ मोल्स। तो अब उसके हिसाब से आप चेक कर सकते हो ऑप्शन, देखो किस तरीके से मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे फोर मोल बनेगा तो दो मोल खर्च होगा, तो यानी इसका मतलब एक मोल अगर इसका बनेगा तो इसका हाफ मोल खर्च होगा, तो इतना मोल बन रहा है तो इसका आधा इस बी फोर के नंबर ऑफ मोल्स आएंगे। तो जो बी फोर के नंबर ऑफ मोल्स आएंगे वो आएगा one by two multiplied by one thousand divided by one forty, यही आएगा। और ए टू के नंबर ऑफ मोल्स, चार मोल से पांच मोल, एक मोल से फाइव बाई फोर, तो जो भी मोल्स बनेंगे उसका फाइव बाई फोर, यानी number of moles A two के आएंगे five by four multiplied by one thousand divided by one forty. अब दोनों के नंबर ऑफ मोल्स मिल गए, उसके मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दो, दोनों का मास मिल जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे, आपके पास आंसर आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है उसमें देखो क्या बोला वो, 74 gram of a compound on complete combustion give इतने gram of carbon dioxide and 54 gram of H two O, तो उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला हमको चाहिए। तो देखो किस तरीके से करेंगे हम। अब इसमें जैसे क्या है कि जो चार ऑप्शन हमारे पास दे रखे हैं उसमें एक ऑप्शन में कार्बन और हाइड्रोजन ही है और बाकी कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तीनों है। तो हम मान के चल रहे हैं कि उसमें कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन तीनों है। ऑक्सीजन अपने आप एलिमिनेट हो जाएगा अगर नहीं होगा तो। C X H Y O Z. अब इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कराएंगे, ऑक्सीजन के साथ कंबशन का प्रोसेस हो रहा है। एक्स मोल कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा और plus Y by two mole of H two O मिलेगा, यही बनेगा ना। अब अगर मान लो इसका एक मोल होता, इसका एक्स मोल बनता, इसका 74 ग्राम, तो 74 ग्राम से हमारे पास 132 gram of carbon dioxide produce हो रहा है, यही ना हो रहा है। मतलब कहने का क्या, आप इसको ऐसे समझें कि अगर मान लो कि इसका मोलर मास अगर हम कैलकुलेट करें कितना आएगा, twelve X plus Y plus third sorry sixteen Z, ये आएगा।
अब इतना इसका ये मोलर मास हो गया तो 74 ग्राम है इसका, तो 74 divided by 12x plus y plus 16z, इसके नंबर ऑफ मोल्स आ गए। अब एक मोल आपका x मोल देगा, तो यानी x मोल आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड, तो इसका x टाइम यानी 74x divided by 12x plus y plus 16z, ये आएगा इक्वल टू कितना 132 डिवाइडेड बाई 44, ये इसके नंबर ऑफ मोल्स, तो इतने आएँगे। तो यहाँ से एक रिलेशन आ गया, 54 ग्राम ऑफ H2O मिल रहा है, तो यानी इसका एक मोल होगा तो इसका y बाई टू मोल बनेगा, तो इसका इतना मोल है तो इसका y बाई टू टाइम्स बनेगा। तो नंबर ऑफ मोल जो वाटर के बनेंगे 74 divided by 12x plus y plus 16z multiplied by y by two, और इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, तो ये भी तीन मोल के बराबर आएगा। तो अब एक काम करते हैं, इन दोनों को जरा डिवाइड करते हैं। तो डिवाइड करेंगे, देखो क्या आपके पास मिलेगा, x divided by y by two, इसकी वैल्यू किसके बराबर, वन के बराबर आएगी, यानी x बाई y की वैल्यू वो वन बाई टू के बराबर आएगी जो मुझे दिखाई दे रहा है। यानी कार्बन और हाइड्रोजन के मोल का रेशियो जो आना चाहिए वो वन बाई टू के बराबर आना चाहिए, और जो एक ही ऑप्शन में हमको दिख रहा है वो कौन सा है आपका सी ऑप्शन। देखो आप वन बाई टू, बाकी इन सब में तो दिख ही नहीं रहा है, तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा, थर्ड। आगे बात करते हैं, बोला हुआ एक iodise salt contain 0.5 percent of NaI by weight, a person consume तीन gram of salt every day. आप बोला हुआ है number of iodide ion going into his body every day, तो हर एक दिन जो है मतलब वो तीन ग्राम सॉल्ट एब्जॉर्ब कर रहा है, उस तीन ग्राम सॉल्ट में 0.5 परसेंट NaI, तो यानी इसका मतलब ये हुआ है कि उस तीन ग्राम सॉल्ट में जो NaI का मास होगा वो तीन ग्राम का 0.5 परसेंट होगा, यानी three multiplied by point five by hundred. इसके नंबर ऑफ मोल्स निकाल लें हम, तो नंबर ऑफ मोल्स जब निकालेंगे तो वो आएगा three into point five divided by hundred divided by sodium iodide का मोलर मास, तो इसका आयोडीन का दे रखा 127, सोडियम का 23 होता है, 150 हो जाएगा, 150 आ गया आपके पास। तो इसकी वैल्यू तो ऊपर आएगा कितना 1.5 डिवाइडेड बाई 150 मल्टीप्लाइड बाई क्या 1000, तो ये टर्म कैंसिल हो गया 10 100, तो ये आपके पास आ गया 10 to the power minus five, ये आ गया नंबर ऑफ मोल्स। उतने ही मोल आयोडाइड आयन के होंगे। तो अगर मान लो पूछा जाए कि नंबर ऑफ एटम्स या आयंस कितने होंगे तो उसको एवोगेड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, 6.022 into ten to the power twenty three multiplied by ten to the power minus five, तो ये ten to the power minus कितना 19। सही है कैलकुलेशन, कुछ गड़बड़ हो रहा है, 15 तेईस, तेईस में से पाँच गया कितना आएगा, चौबीस, अट्ठारह आएगा। तो यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव परसेंट तीन ग्राम है, तो three point five, three into point five, one point five आएगा ना, तो one point five divided by hundred और डिवाइडेड बाई वन फिफ्टी, तो one point five divided by one fifty, तो ये कितना आएगा, वन तो ऊपर जाएगा ही जाएगा, और बाकी जो है मतलब into ten to the power minus one, तो ये दस, दस की पावर माइनस दो, तीन और दो पाँच, सही तो है कैलकुलेशन, ठीक। इसका आंसर आपका यही आएगा, है ना। The mass of carbon dioxide produced from 620 gram mixture of C two H four O two and O two prepared to produce maximum energy. तो यहाँ पे हमारे पास C two H four O two है और इस C two H four O two की रिएक्शन हम ऑक्सीजन के साथ करा रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और साथ में एच टू ओ बनेगा। अब इसको बैलेंस कर ले तो दो कार्बन के एटम और बाकी यहाँ चार हाइड्रोजन के एटम, ऑक्सीजन के एटम को भी बैलेंस कर लेते हैं, चार ऑक्सीजन के एटम यहाँ और दो छः, तो दो यहाँ पे है, बचे चार, यानी टू ओ टू। अब इसका मास मान लिया एक्स ग्राम, तो इसका मास कितना होगा, six twenty minus x gram. अब मैक्सिमम एनर्जी हमको चाहिए तो दोनों कंप्लीटली खत्म हो जाएँगे। तो जब भी रिएक्शन दो रिएक्टेंट के बीच में कंप्लीट हो तो दोनों के मोल का रेशियो उनके बैलेंसिंग मोल के रेशियो के बराबर, यानी इसका मोलर मास पहले कैलकुलेट कर लो, 24 प्लस 4 प्लस कितना 32, तो 28 प्लस 2 यानी 30 और 30 60, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स आ जाएँगे <coughs> एक्स बाई सिक्सटी, और इसके नंबर ऑफ मोल्स आएँगे 620 माइनस एक्स डिवाइडेड बाई कितना 32। इन दोनों के मोल का रेशियो वन बाई टू कर देना, आपके पास आंसर मिल जाएगा। <clears throat> ठीक, आगे बोला हुआ if the quantitative determination of nitrogen N two gas was liberated, जो हो रहा है वो from 0.42 gram of sample of organic compound was collected over water. If the volume of N2 gas collected was 100 by 11 ml at a total pressure of 860 mm of Hg at 250 Kelvin, percentage by mass of nitrogen in the organic compound. Aqueous tension पानी का दे रखा है 24 और R की वैल्यू 0.08 लीटर एटीएम मतलब पर मोल पर केल्विन लेनी है। मतलब नाइट्रोजन हमको किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड से मिल रहा है और वो नाइट्रोजन हम पानी के ऊपर कलेक्ट कर रहे हैं। तो अगर नाइट्रोजन को हम पानी के ऊपर कलेक्ट करेंगे तो कुछ वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा वो नाइट्रोजन, और बाकी टोटल प्रेशर हमारे पास कितना दे रखा है 860 एम एम ऑफ एच जी के बराबर, तो उसमें पानी का वेपर प्रेशर भी होगा। तो अगर अकेले नाइट्रोजन का प्रेशर आप कैलकुलेट करेंगे तो आप बोलेंगे टोटल प्रेशर माइनस पानी का वेपर प्रेशर, तो इसकी वैल्यू को कैलकुलेट करो कितना आएगा, तो ये आपके पास आएगा 8 और बाकी 60 में से 24 माइनस करो तो कितना आएगा 36। तो 836 ये नाइट्रोजन का प्रेशर आ गया एम एम ऑफ एच जी में। अब नाइट्रोजन के लिए लिखो आप P V equal to N R T, तो नाइट्रोजन के लिए अगर P V equal to N R T लिखेंगे तो नाइट्रोजन का प्रेशर 836 डिवाइडेड बाई 760, वॉल्यूम कितना है 100 M L, hundred by eleven M L, तो 100 बाई इलेवन इंटू थाउजेंड लीटर में आ गया, equal to mole of hydrogen multiplied by point zero eight into कितना, 250 केल्विन के बराबर। तो यहाँ से नाइट्रोजन के नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे। अब N2 के जो नंबर ऑफ मोल्स आएंगे वहां से N2 का मास कैलकुलेट कर लोगे, N2 का मोल मल्टीप्लाइड बाय उसका मोलर मास यानी 28, और ये जो हाइड्रोजन का मास, नाइट्रोजन का मास आएगा यहाँ मल्टीप्लाइड बाय 28, तो नाइट्रोजन का मास आएगा वही उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में नाइट्रोजन का मास होगा। तो उसका टोटल मास ऑर्गेनिक कंपाउंड या जो भी सैंपल है उसका 0.42 ग्राम और नाइट्रोजन का मास इतना आ ही जाएगा, तो उसका परसेंटेज हम कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ पे देखो, the mass of P four O ten produced if 440 gram of P four S three is mixed with 384 gram of O two, यानी इस पी फोर एस थ्री है हमारे पास और इसकी रिएक्शन हम किसके साथ करा रहे हैं, ओ टू के साथ। तो जब इसकी रिएक्शन करा रहे हैं तो हमारे पास पी फोर ओ टेन बन रहा है और प्लस सल्फर डाइऑक्साइड यानी एस ओ टू बन रहा है। इस रिएक्शन को बैलेंस कर लेते हैं। फास्फोरस के 4 एटम, फास्फोरस के 4 एटम, सल्फर के 3 एटम, तो यहाँ पे सल्फर के 3 एटम, ऑक्सीजन के 10 और 6 16, तो 8 से यहाँ क्या कर दो आप, मल्टीप्लाई कर दो। अब हमारे पास 440 ग्राम पी फोर एस थ्री है, ठीक, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर लो। फास्फोरस का एटॉमिक मास 31 होता है और सल्फर का 32, तो 31 मल्टीप्लाइड बाई 4 124 और प्लस 32 मल्टीप्लाइड बाई 3 यानी कितना आएगा छियानवे, नाइन्टी सिक्स। तो ये आ गया 0 2 और बाकी 2, 220। तो इसके जो नंबर ऑफ मोल्स आ गए वो कितने आ गए, 2 यहाँ पे, ठीक। और बाकी ऑक्सीजन के कितने मास है, 384 ग्राम। तो ऑक्सीजन का नंबर ऑफ मोल निकालेंगे तो 384 डिवाइडेड बाई 32 है कि नहीं, तो ये कितना आएगा 1 और 2, 12 मोल ये आएगा, 12 मोल ये आ गया। इसके मोल को इसके बैलेंसिंग मोल से डिवाइड कर दो 2 आएगा, इसके मोल को इसके बैलेंसिंग मोल से डिवाइड करें तो वो वैल्यू 2 से कम आएगी, मतलब ये लिमिटिंग रिएजेंट हो गया। और ये अगर लिमिटिंग रिएजेंट हो गया तो रिएक्शन इसके हिसाब से होगी, तो 8 मोल से कितना बनेगा, 1 मोल, तो 1 मोल से वन बाई एट, ट्वेल्व मोल से इसका बनेगा ट्वेल्व बाई एट, इसके मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दोगे इसका मास मिल जाएगा, ठीक। यहाँ देखो ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें बोला हुआ है क्या, the percentage change in M average of the mixture if PCl5 undergoes 50% decomposition. यहाँ पे क्या है ना, ये जो PCl5 है ये आपका डिकम्पोज हो रहा है PCl3 प्लस Cl2 में, तो इसका एम एवरेज पूछा हुआ है कितने उसमें चेंज आएगा। अगर PCl5 कितने परसेंट टूट रहा है, 50% टूट रहा है, तो आपने अगर मान लो इसका इनिशियल मोल ए ले रखा है, तो अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अल्फा तो A into one minus alpha, यहाँ लिखेंगे ए अल्फा और यहाँ लिखेंगे ए अल्फा, तो टोटल मोल कितना आ जाएगा, वो टोटल मोल आ जाएगा आपके पास A into one plus alpha. और बाकी इसको हम लोग पढ़ेंगे इसी चैप्टर में, mole concept में, बहुत बढ़िया चीज़ है कि यहाँ पे एम एवरेज जब हम लिखेंगे ना तो एम एवरेज लिखेंगे total mass by total mole, तो उसमें अकेले मैं यहाँ डायरेक्टली लिख दे रहा हूँ A into molar mass of PCl five upon total mole A into one plus alpha. ये सीखेंगे बच्चों हम लोग, ए और ए कैंसिल हो जाएगा। तो molar mass of PCl five divided by alpha fifty percent यानी वन बाई टू, तो one plus one by two यानी कितना थ्री बाई टू, ये हमारे पास आएगा, यानी two by three times molar mass of PCl five. यानी पहले जो मोलर मास PCl5 का होगा इसको डिकम्पोज होने के बाद उसमें चेंज कितने का आएगा, दो बाई तीन उतना हो जाएगा, तो चेंज कितने का आया वन बाई थ्री, ठीक। तो चेंज अगर वन बाई थ्री का आया तो परसेंटेज में कैलकुलेट करेंगे तो थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री आएगा। इस कॉन्सेप्ट को सीखेंगे हम लोग, बहुत बढ़िया चीज है। आगे, the mass of Mg3N2 produced 48 gram of magnesium metal is reacted with 34 gram of gas. तो यहाँ पे रिएक्शन को लिख लेता हूँ मैग्नीशियम, इसकी रिएक्शन हो रही है अमोनिया के साथ, इस रिएक्शन का प्रोडक्ट बन रहा है Mg3N2 और बाकी हमारे पास क्या बन रहा है H2। यहाँ पे इसको बैलेंस कर ले पहले, तो दो से और यहाँ तीन से और यहाँ दो से मल्टीप्लाई कर दे, और बाकी छह हाइड्रोजन के एटम है यानी तीन से मल्टीप्लाई कर दे, तो हमको Mg3N2 के मास से मतलब फिर से वही लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट। इसका मैग्नीशियम का मास कितना दे रखा 48, तो उसका मोलर मास होता है 24, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स 2 आ जाएंगे। NH3 का एटॉमिक सॉरी मोलर मास होता है 17, तो ये आएगा 2, ठीक। अब इसके मोल को इसके बैलेंसिंग मोल से डिवाइड करोगे तो ये लिमिटिंग रिएजेंट आएगा, तो तीन मोल से एक मोल, एक मोल से वन बाई थ्री, टू से टू बाई थ्री, तो इसके जो नंबर ऑफ मोल्स आएंगे वो टू बाई थ्री, इसके मोलर मास से मल्टीप्लाई कर देना, इसका मास मिल जाएगा। The number of carbon atom present in a signature, if signature written by carbon pencil जिसका वेट इतना ग्राम, मतलब एक पॉइंट जो सिग्नेचर है उसका मास जिसमें कार्बन के एटम्स ही है उसका मास इतना ग्राम, तो यानी इसका मतलब mass of carbon atom 1.2 point two into ten to the power minus तीन ग्राम के बराबर, तो नंबर ऑफ मोल कितना आएगा 1.2 point two into ten to the power minus three divided by twelve, तो ये वैल्यू कितनी आएगी ten to the power minus four. अब इसको एवोगेड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे नंबर ऑफ कार्बन एटम्स मिल जाएंगे। The average atomic mass of mixture containing 79 mole percent of magnesium and maintaining and remaining 21 mole percent of magnesium 25 and 26 is 24.31 percentage mole of magnesium 26। मतलब ये बोला हुआ है कि मैग्नीशियम के तीन आइसोटोप है, एक जिसका एटॉमिक मास 24 है, एक जिसका एटॉमिक मास कितना है 25 और एक जिसका एटॉमिक मास कितना है 26। अब इन तीनों का जो एवरेज एटॉमिक मास आ रहा है वो हमारे पास एम एवरेज की वैल्यू आ रही है 24.31 के बराबर आ रहा है ना। अब इसमें अकेले अगर टोटल इसका 100 मोल ले रहे हैं तो 79 मोल तो यही है, तो बाकी जो हमारे पास 21 मोल आएंगे वो ये दोनों आएंगे। तो मान लिया इसका एक्स मोल है तो इसका कितना होगा 21 माइनस एक्स मोल आएगा।
अब एम एवरेज का फॉर्मूला लिख लें तो M average equal to total mass multiplied divided by total mole. तो हम डायरेक्टली लिख रहे हैं 79 multiplied by 24 plus x multiplied by 25 plus 21 minus x multiplied by 26 divided by क्या 100, और इसकी वैल्यू 24.31 के बराबर है। तो यहाँ से x की वैल्यू आपको मिल जाएगी। एयर कंटेंट, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें बोला हुआ ऑक्सीजन बाय वॉल्यूम, एयर में ऑक्सीजन जो है वो 20% by volume. Calculate the theoretical volume of air which will be required for burning 200 mm meter cube of acetylene gas completely. All volume are measured under the same condition of the same temperature and pressure. मतलब सब, अ, प्रेशर और टेम्परेचर इसमें कांस्टेंट है। एसिटाइलिन का मतलब सी टू एच टू, ठीक। अब इसका कंबशन करा रहे हैं तो कंबशन करा रहे हैं तो यहाँ सी ओ टू और प्लस एच टू ओ मिल रहा है। अब ये हमारे पास जो वॉल्यूम इसका आ रहा है वो 200 मीटर क्यूब के बराबर, तो इसको बैलेंस कर लें हम। तो दो कार्बन के एटम यहाँ, दो हाइड्रोजन के एटम, तो इससे तो वन से मल्टीप्लाई करोगे। ऑक्सीजन के एटम्स कितने आएँगे, चार और एक पाँच, यानी फाइव बाई टू। अब वाई वॉल्यूम देखो, एक वॉल्यूम होगा तो इसका फाइव बाई टू, तो इसका अगर 200 है तो इसका वॉल्यूम कितना होगा, five by two into two hundred आएगा ना। तो इसकी वैल्यू कितनी, 500 मीटर क्यूब के बराबर। तो ऑक्सीजन का वॉल्यूम इतना, मान लिया एयर का वॉल्यूम we, तो उसका 20% ऑक्सीजन का वॉल्यूम होगा, तो V into twenty by hundred equal to कितना, 500। तो यहाँ से वॉल्यूम की वैल्यू आ जाएगी कितनी, 2500 मुझको जो दिख रहा है, तो इसका ये ऑप्शन करेक्ट है। हम्म। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक alloy of iron, nickel and manganese has a density of 8.17 gram per centimetre cube. How many iron atoms are there in a block of alloy measuring, इसका वॉल्यूम दे रखा है, कुछ भी नहीं करना आपको इसमें। उस एलॉय की मेजरमेंट दे रखी है तो वॉल्यूम मिल जाएगा, वॉल्यूम मिल जाएगा। डेंसिटी दे रखी है तो डेंसिटी और वॉल्यूम से आप उसका एलॉय का मास कैलकुलेट कर सकते हैं। मास कैलकुलेट कर लेंगे तो आयरन का परसेंटेज पता है हमको, तो जो भी मास आएगा उसका 54.7% आयरन होगा। उस आयरन का मास आ गया, आयरन के मोलर मास यानी 56 से डिवाइड किया, आयरन के नंबर ऑफ मोल्स आ गए, उसको एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई किया, आयरन के नंबर ऑफ एटम्स आ गए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें बोला हुआ है कि एस्पार्टेम एक आर्टिफिशियल स्वीटनर है, contain 9.52% weight of nitrogen. There are two nitrogen atoms per molecule. What is the molecular weight of aspartame? मतलब ये हुआ कि अगर मान लो कि उस एस्पार्टेम का मास 100 ग्राम, तो उसमें नाइट्रोजन जो है उसका टोटल मास कितना है, 9.52 ग्राम के बराबर।
ठीक, अब अगर मान लो कि इसको आप ऐसे समझो, उल्टा बोले, 9.52 ग्राम अगर है तो उस एस्पार्टेन का मास कितना होगा, 100 ग्राम। तो बोला हुआ है पर कंपाउंड, एक कंपाउंड एक मॉलिक्यूल ले रहे हो उसमें दो नाइट्रोजन के एटम, तो नाइट्रोजन के दो एटम है तो कम से कम कितना ग्राम होना चाहिए, 28 ग्राम। तो इतना ग्राम अगर इतने ग्राम में प्रेजेंट है तो 28 ग्राम नाइट्रोजन कितने में प्रेजेंट होगा, वही उसका मिनिमम मोलर मास होगा। ये भी पढ़ेंगे हम लोग, बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है। ठीक, आगे बात करते हैं। Specific gravity of stainless steel spherical ball used in ball bearing are 10.2 density एक प्रकार से बोल सकते हैं। How many iron atoms are present in each ball of diameter इतना, if the ball contain 84% of iron by mass. अभी वही क्वेश्चन किया था, आप वॉल्यूम कैलकुलेट कर लो, four by three pi r cube, mass मिल जाएगा, डेंसिटी दे रखी है हमारे पास, उस मास का 84% आयरन, आयरन का मास मिल जाएगा, उसके मोलर मास से डिवाइड कर देना, मोल मिल जाएगा, एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे, नंबर ऑफ एटम्स मिल जाएंगे। एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, उसमें 8% ऑक्सीजन एंड 4% सल्फर बाई मास है। Find the minimum molecular mass of the compound. अब उसमें 8 ग्राम ऑक्सीजन है अगर, और बाकी 4 ग्राम सल्फर के एटम्स है, सल्फर है, तो उस ऑर्गेनिक कंपाउंड का मास कितना होगा, 100 ग्राम होगा ना। मतलब ये कि एक ऑर्गेनिक कंपाउंड, उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में 8 ग्राम या 8% बाई मास ऑक्सीजन और 4% सल्फर बाई मास है, उस ऑर्गेनिक कंपाउंड का मिनिमम मॉलिक्यूलर मास पूछा है। तो मान लिया उस ऑर्गेनिक कंपाउंड का मास 100 ग्राम, तो 100 ग्राम में 8 ग्राम ऑक्सीजन होगा और 4 ग्राम सल्फर होगा। अब इसमें दिमाग लगाओ, मतलब ये अगर मान लो कि आपने ये बोल दिया कि, मान लो कि हमने ये बोल दिया कि इस ऑर्गेनिक कंपाउंड में कम से कम एक ऑक्सीजन का एटम, तो एक ऑक्सीजन का एटम मतलब ये हुआ कि कम से कम 16 ग्राम होगा ऑक्सीजन। तो 16 अगर 8 ग्राम के लिए 100 ग्राम, तो 16 ग्राम के लिए कितना होगा, 200 ग्राम, ये होगा ना। अब एक बात और सोचो, अगर 100 ग्राम में 4 ग्राम सल्फर है तो 200 ग्राम में कितना ग्राम सल्फर होगा, 8 ग्राम। तो सल्फर का मिनिमम जो एटॉमिक मास होता है वो 32 बोलेंगे, मतलब मिनिमम मोलर मास अगर सल्फर का एक एटम होगा तो वो तो 32 होता है। तो यहाँ पे तो 8 ही ग्राम आ रहा है, जो कि पॉसिबल नहीं। अब सल्फर के हिसाब से बात करें तो अगर मान लो कि 4 ग्राम सल्फर है 100 ग्राम, तो 32 ग्राम सल्फर कितने ग्राम में होगा, तो 32 ग्राम सल्फर होगा आपका इसका 8 गुना, यानी 800 ग्राम के बराबर होगा ना। अब 100 ग्राम में अगर 8 ग्राम है तो 800 ग्राम में कितना होगा, 64 ग्राम। तो मतलब उस कंपाउंड के अंदर कम से कम 4 ऑक्सीजन के एटम है और एक सल्फर का एटम, तो मिनिमम, जो मिनिमम मोलर मास होगा वो कितना होगा, 800, 800।
Equal volume of 10% volume by volume of HCl is mixed with 10% volume by volume of NaOH. If the density of pure NaOH is 1.5 times that of pure HCl, then the resultant solution is. इसको खुद से ट्राई करना, मैं बता दे रहा हूँ क्वेश्चन क्या है, बढ़िया है। दोनों के यहाँ पे 100 ml अगर मान लो आपने सॉल्यूशन लिया तो 100 ml के सॉल्यूशन में 10 ml कौन है, HCl, ठीक। और यहाँ पे अगर आपने 100 ml का सॉल्यूशन ले रखा है तो उसमें 10 ml क्या प्रेजेंट है, NaOH प्रेजेंट है। साथ में ये बोला हुआ है डेंसिटी ऑफ प्योर NaOH, यानी density of pure NaOH is equal to 1.5 times density of pure HCl। तो आप देखो अगर मान लो कि इसकी जैसे HCl की डेंसिटी या NaOH की HCl की डेंसिटी आपने D मान ली, तो इसकी डेंसिटी अगर D मानी है तो इसका मास कितना आएगा, वो आएगा 10 इंटू डी के बराबर। और यहाँ पे अगर HCl की डेंसिटी D मानी है तो NaOH का डेंसिटी कितना आएगा, वो 1.5 D के बराबर आएगा। तो NaOH का मास जो यहाँ पे आएगा वो आएगा 10 मल्टीप्लाइड बाई 1.5 इंटू डी के बराबर, यानी 15 D, ठीक। इसके नंबर ऑफ मोल्स निकाल लो आप, NaOH के नंबर ऑफ मोल्स आएँगे 15 D डिवाइडेड बाई 40, और यहाँ पे HCl का जो नंबर ऑफ मोल आएगा वो आएगा 10 D डिवाइडेड बाई 36.5, जिसका मोल ज्यादा होगा सॉल्यूशन उसके हिसाब से बात करेंगे। तो यहाँ देखो आप, अगर मान लो कि नीचे 40 और इधर 36.5 है, तो एक कॉमन नंबर ऊपर 15 और इसमें 10 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इसमें 15 से मल्टीप्लाई करेंगे 150 D डिवाइडेड बाई 15 इंटू 36.5, और 10 से मल्टीप्लाई किया तो 150 D डिवाइडेड बाई 400 आएगा, आएगा ना। अब इसमें देख लो नीचे वाला नंबर इन दोनों में से कौन ज्यादा और कौन कम है, जो ज्यादा होगा वो कम होगा, अल्टीमेटली सॉल्यूशन उसके उल्टे हिसाब से होगा। तो ये आप चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। Thank you.